दिल्ली से करीब 8000 किलोमेटर दूर बीजिंग में भी भारत के एग्जिट पोल्स की चर्चा है चीन भी एग्जिट पोल्स को देखकर अनुमान लगा रहा है उसका जो देखकर ये सोच रहा है कि नरेंद्र मोधी 30 बार प्रधान मंतरी बनने जाए चुनाफ परणाम देखने से पहले ही चीनी सरकार के मुक पत्र गलोबल टाइम के सुर्प अधर चुके है गलोबल टाइम में नरेंद्र मोधी और भारत के प़हले प्रधान मंतरी फंडित जवालना लेरू की चर्चा हो रही है ग्लोबल टाइम से लिखा है कि जीत मिलने पर जवालना लेरू के बाद तीसे कारकाल की उपलब्दी हासिल करने वाले नरेंद्र मोदी दूसरे राजनेतिक शक्सित बन जाएंगे अब सवाल यह है कि चीन के रुक में ये बदलाव क्यों आया मोदी सरकार की तीसे कारकाल की सम्भावना पर चीन सरिंडर मोड में क्यों दिख रहा है क्या जिन पिंग को लगने लगा है कि मोदी को साथ लिए बिना बदलते वैश्विक पर द्रिश्य में चीन कहीं टिक नहीं पाएगा मोधी सरकार को तीस राटम मिलने पर कैसे चीन, भारत के साथ तक्राव की संभावना कम होने की उम्मीद जतारा इस रिपोर्ट में चीनी मुख पत्र ग्लोबल टाइम्स ने अपने आर्टिकल में पाथ जगों पर नरेंदर मोधी के लिए तीसरे टर्म का जिक्र किया है आर्टिकल के हेडर में ग्लोबल टाइम्स ने लिखा की पोल से पता चलता है कि मोधी तीसरी बार जीत सकते हैं इसके बाद ग्लोबल टाइम्स ने मोधी कारेकाल में भारत के विकास की तारीव की लिखा तीसरा टर्म मिलने पर मोदी समग्र घरेलू और विदेश नीतियां पहले के तरह ही बनाए रखेंगे वो भारत की आर्थिक व्रधी को बढ़ावा देने की कोशिश जारी रखेंगे आर्टिकल में आगे भारत चीन के रिष्टों में मदभेद दूर करने की बात कही गई है लिखा गया है कि विशलेशिकों ने संबंधों को स्थिर विकास की राह पर वापस लाने और मदभेदों को दूर करने के लिए खुले संचार को बनाए रखने के लिए चीन के साथ सहियो करने के महत्व पर जोर दिया है आर्टिकल में चीन की भाषा सरिंडर मोड वाली दिखाई पड़ती है चीनी एक्सपर्ट्स के हवाले से ग्लोबल टाइम्स ने लिखा चीनी एक्सपर्ट्स का माना है कि अगर नरेंद्र मोडी अगले कारेकाल में चीन के साथ मिलकर काम करते हैं तो इससे दोनों देशों के बीच संबंधों में सुधार हो सकता है मोडी को तीसरा टर्न मिलने की चीन की भविश्वारी पर आम आदमी पार्टी सांसद संजे सिंग ने सवाल उठाया है विपक्ष के सवालों का जवाब और चुनाव परिणाव बस कुछ घंटे बाद सब क्लियर हो जाएगा लेकिन चीन के हृदे परिवर्तन का कारण क्या है इसको डिकोड करना ज़रूरी है चीन ने मोधी सरकार के तीसरे टर्म की जो भोश्यवानी किये है उसमें खास तोर पर भारत की आर्थिक तरकी दोपक्ष संबन विदेश नीती और ठकराव कम करने पर फोकस किया है इससाफ है कि चीन भारत के साथ अच्छे कारुबारी रिष्टे चाहता है सारे मद्बेद भुला कर टकराव छोड़ कर अच्छा पडोसी बनने की कोशिश कर रहा है भारत की विदेश नीती के साथ दुनिया में अपनी चबी बहतर बनाना चाहता माना जा रहा है कि अगर नरेद मोदी तीसरी बार प्रधान मंतरी बनते हैं तो अगले महिने उनकी चीनी राश्पती शी जिन्पिंग के साथ मुलाकात हो सकती है साउथ चाइना मौनिंग पोस्ट की डिपोर्ट की मताबिक दोनों नेताओं के बीच जुलाई महिने में तर्जाकिस्तान में मीटिंग होने की संभाव मैं चीन ही नरेद मोदी का मुरीद नहीं हो रहा है बल्कि अगर मोदी तीसरी बार प्रधान मंतरी बने तो वो दुनिया के एक लौते वर्ल लीडर होंगे जो परमानू तबाही को रोक सकते हैं युद वाले देशों के बीच संकट मोचक बन सकते हैं रूस युक्रेइन युद में पियम मोदी का इबार अंतराश्टिय मंचों से शान्ती की पेशकश करते रहे हैं दुनिया जानती है कि रूसी राश्टपती पूतिर नरेंद मोदी को अपना सबसे अच्छा दोस्त मानते हैं पियम मोदी ही युद काल में शान्ती का संदेश दे सकते हैं और विश्व युद वाले विध्वन्स को रोक सकते हैं एक्जिट पोल में जिस वक्त तीसरी बार मोदी सरकार बनने के संकेत दिख रहे हैं ठीक उस वक्त युक्रेन युद्ध में रूस और नेटो की बीच टकराव आल टाइम हाई नेटो रूस के साथ जुद की देलीश पर ख़़ा है हंगरी के पिएम विक्टर ओर्बन ने बड़ा दावा किया है इसके लावा जिर्मनी और रूस के बीच भी तना तनी तेज हो गई है जिर्मनी में सैनिकों को इखटा करने के तैयारी कर रही है नौ लाख रिजर्व फोर्स बुलाने पर विच्चार हो रहा है जिर्मनी रक्षा समती के अध्यक्ष मेरी एगनिस ने दावा किया है कि ये किसी भी हमले के लिए तैयार रहने का वक्त है रूस और नेटों की बीच बड़ती ये तकरार किसी भी वक्त महा युद्ध या परमाडु युद्ध में तब्दील हो सकती है ऐसे में अगर नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनते हैं तो वही दुनिया के एकलोते ऐसे नेता हैं जो जंग की इस तबाही को रोकने में भूमी का निभा सकते हैं क्योंकि रूस युक्रेन युद्ध में भारत ने तटस्त रहकर हमेशा शांती का पक्ष लिया है और देन नरेंद्र मोदी को अपना दोस्त मानते हैं और उनके कहने पर वो युद्ध में विराम भी लगा चुके हैं प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने वार रुक्वा दी थी उक्रेन में हाँ कैसे उन्होंने दो बार वार रुक्वाई प्रेजिडेंट पूर्टिन से बात की और कहा कि देखे आपके साथ यह अंडेस्टैंडिंग है आपको यहां फाइरिंग नहीं करना चाहिए यह कोडिने हैं तो मैं आपसे डिरेक्टली अपील करता हूं कि आप इसको रोकिए इसकी रावाए सीओ समिट के मंच पर भी पीए मोदी ने रशन प्रेजिडेंट पोतिन के सामने बातचीत से युद्धकार समाधान निकालने की बात कही थी आज का यूग युद्धका है नहीं और हम आपने फोन पर भी कई बार आपसे इस विश्य में बात की है कि डेमोक्रेसी और डिप्लोमसी और डायलोग ये सारी बाते ऐसी हैं कि जो दुनिया को एक पर्ष करती है आने वाले दिनों में शांती के रास्ते पर हम कैसे बढ़ सके हैं खुद युक्रेणी प्रिजडेंट जिलेंस्की और फ्रांसीसी राष्टपती मैकरो भी पिये मोधी को शांती दूत के तौर पर देखते हैं युएन जेनरल असेंबली के मंच से मैकरो ने पिये मोधी की बात का जिक्र करते हुए कहा था कि ये समय युद्ध का नहीं है इससे साफे कि नरेंदर मोधी ही एक लोते ऐसे नेता हैं जिनकी रूस से लेकर पश्चिमी देशों तक स्वीकार्यता है दूसरी तरफ चीन को पश्चिमी देश शक की निगाह से देखते हैं चीन पर पोतेन को उकसाने के आरोप लगाते हैं ऐसे में अगर नरेंदर मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बने तो वो ही परमाडू बटन दबने से रोक सकते हैं